हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं निरुपमा और मेरी किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे masala pav. ये स्ट्रीट फूड है और बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो आज हम इसे बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल में ही बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। masala pav बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन लेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे बटर। तेल और बटर को मिक्स करेंगे और अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज डाल के इसे भूनेंगे। प्याज को बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस हल्का सा ही इसे फ्राई करना है, पर हल्का सा पिंकिश इसमें कलर आ जाएगा। प्याज को भूनने के बाद इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, फिर इसे मिला लेंगे। इसे एक से डेढ़ मिनट तक के लिए अच्छे से भून लेंगे। फिर इसमें डालेंगे हम जिंजर गार्लिक का पेस्ट और मिला लेंगे इसे। डेढ़ मिनट तक के लिए इसे अच्छे से भून लेंगे। प्याज और शिमला मिर्च को भूनने के बाद इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो एक कप इसमें हम टमाटर डालेंगे बारीक कटा हुआ। इसे भी एक मिनट तक के लिए भून लेंगे। गैस के फ्लेम को मीडियम पर ही रखेंगे और इसे भून लेंगे अच्छे से। अब इसमें एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डाल देंगे। इसके बाद डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और दो चम्मच इसमें डालेंगे हम pav bhaji masala. इसका जो मसाला बनता है वो बिल्कुल pav bhaji की तरह ही बनता है, तो इसमें आप pav bhaji masala ज़रूर डालें। अब मिला लें सारी चीज़ों को और अच्छे से पकने देंगे। थोड़ा सा नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार और मिला लेंगे। तो मसालों को अच्छे से भुनें, जितना आप इसे भुनेंगे उससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। अब इसमें आधा कप पानी डाल देंगे, मिला लेंगे फिर इसे। मसाले की हमें ग्रेवी बनानी है तो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और ना ही बहुत सूखा होना चाहिए। मीडियम फ्लेम पर इसे पकाएंगे अच्छे से। आप चाहे तो इसे मैशर से भी मैश करके इसे भून सकते हैं, जैसे हम pav bhaji की भाजी बनाते हैं इसी तरह से। ये देखिए, बस इसी तरह से हमें मसाला रखना है, ना तो बिल्कुल सूखा होना चाहिए और ना ही पतला होना चाहिए। अब हम इसमें pav सेकेंगे, तो बटर डाल देंगे इसमें। और जैसे स्ट्रीट वाले इस तरह से सब्ज़ी को अलग करते हैं तो चारों तरफ से सब्ज़ी को अलग कर देंगे और बीच में बटर डाल देंगे। बटर को मेल्ट होने देंगे अच्छे से और थोड़ा सा इस पर मसाला भी डाल देंगे। अब इसमें हम pav रखेंगे और इसे सेकेंगे तो जो मसाला है बिल्कुल ऑब्जर्व कर लेगा। pav को अच्छे से स्पून से दबा के सारे मसाले को इसमें लगा लेंगे और भून लेंगे अच्छे से। फिर इसे पलट देंगे हम और पलटने के बाद ये देखिए मसाला कितने अच्छे से इसमें ऑब्जर्व हो गया। तो दोनों तरफ से pav को सेक लेंगे और सारे मसाले को इस पे लगाएंगे अच्छे से। तो दोनों तरफ से मसाले को इस पे लगा लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब थोड़ा सा मसाला लेंगे और pav के ऊपर रखेंगे। बिल्कुल अच्छे से इस पे कोट करना है मसाले का, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इसका। मसाला सारा अच्छे से लग जाएगा। फिर इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देंगे, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ेगा। अब हम दूसरे pav को इसके ऊपर रखेंगे और ये हमारा masala pav बिल्कुल रेडी हो जाएगा। ये देखिए, इसके ऊपर भी थोड़ा सा मसाला हम लगा देंगे तो और भी अच्छा लगेगा। और ये देखिए हमारा masala pav बिल्कुल तैयार है खाने के लिए। ये देख सकते हैं आप कितना सुंदर लग रहा है और टेस्टी भी। अब इसे सर्व करेंगे। तो इस स्ट्रीट स्टाइल masala pav को आप घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो अब आपको बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, आप इसे बहुत आसानी से घर पर बना सकते हैं। बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आता है। आप इसे ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं और शाम को जो हमें थोड़ी सी भूख लगती है, बच्चों को भूख लगती है, तो आप इसे झटपट से बनाकर उन्हें दे सकते हैं। जब आप इसे सर्व करें तो थोड़ा सा इसके ऊपर नींबू का रस डाल दें, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। बहुत ही लाजवाब और टेस्टी ये masala pav आप घर में ज़रूर बनाएं और उसके बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मेरी हमेशा यही कोशिश रहती है कि आपको बहुत इजी तरीके से मैं आपको सारी रेसिपी बताऊं। तो मेरी रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।